उदाहरन 14 है, प्रेश्न, दिये गए चित्र 40 में X का मान ग्याद केजिया, हल, दिये गए चित्र में A, B, C, D, चत्रुभुज है, A और C को मिलाते हुए रेखा खंड, खीचा, तथा इसे E तक बढ़ाया, चित्र 41, देखिये, मान लिजी, कोण, D, A, E, बराबर, P, अंश, कोण, B, A, E, बराबर, Q, अंश, कोण, D, C, E, बराबर, Z, अंश, कोण, E, C, B, बराबर, T, अंश, अब चित्र में फिर से देखिये, त्रिभुज A, C, D में, त्रिभुज A, C, D में, वाहे कोण प्रमे से आप लिख सकते हैं, वाहे कोण प्रमे से, कोण, D, C, E, बराबर, कोण, C, A, D, धन, कोण, A, D, C, D, C, E, कामान रखने पर, जेड अंश, बराबर, कोण, C, A, D, यानि, P, अंश, धन, कोण, A, D, C, यानि, 26 अंश, समीकरण, एक, त्रिभुज A, B, C, में, देख सकते हैं, कोण, B, C, E, बराबर, कोण, B, A, C, धन, कोण, A, B, C, कोण, B, C, कामान, T, अंश, बराबर, कोण, B, A, C, कामान, Q, अंश, और, कोण, A, B, C, कामान, 38 अंश, समीकरण, दो, समीकरण, एक, और समीकरण, दो, को जोड़ने पर, हमें मिलता है, Z, अंश, धन, T, अंश, बराबर, P, अंश, धन, 26 अंश, धन, Q, अंश, धन, 38 अंश, चित्र में आप देखिए, Z, अंश, और, T, अंश, यानि, कोण, D, C, E, और, कोण, B, C, E, या, कोण, E, C, B, दोनों को जोड़ने पर, हमें मिलता है, X, और, इसलिए हम लिख देते हैं, Z, अंश, धन, T, अंश, बराबर, X, बराबर, X, बराबर, P, धन, P, अंश, धन, Q, अंश, और, 26 और, 38 को जोड़ने पर, हमें मिलता है, 64, तो, इन दोनों को जोड़ करके हमने लिख दिया, अब फिर से देखिए चित्र में कौण DAP यानि PN और कौण BAE यानि QN दोनों को जोड़ने पर मिलेगा हमें कौण DAB यानि PN और QN का मान हमें मिलता है 46 अंश तो हम PN धन QN दोनों का जोड़ लिखते हैं 46 अंश और इसलिए हमें मिलता है X बराबर 46 अंश धन 64 अंश 46 और 64 को जोड़ने पर हमें मिल जाता है X बराबर 110 अंश इस तरह से हमें उत्तर प्राप्ट हो जाता है X बराबर 110 अंश हम इस तरह से बाक्स में भी लिख सकते हैं X बराबर 110 अंश